एक नए एपिसोड के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। हेल्थ शो में हम रोज़ाना बात करते हैं मुख्तलिफ़ टॉपिक्स पे, आपको मिलवाते हैं मुख्तलिफ़ गेस्ट से, जिसमें हम डिफरेंट हेल्थ के टॉपिक्स और आपकी इलाज की ज़िम्मेदारी लेते हैं अपने सर। तो आज जिस टॉपिक पे मैं बात करने जा रही हूँ वो है ब्रेन हेल्थ के लिए कौन से ऐसे फूड्स हैं जो कि हमारी ब्रेन हेल्थ को इम्प्रूव करते हैं, हमारी कॉग्निटिव एबिलिटीज़ को इन्हांस करते हैं। उसके साथ साथ हमारे जो ब्रेन सेल्स हैं जिनको हम न्यूरॉन्स कहते हैं उनको एक्टिव रखने में हेल्प देते हैं और हमें ब्रेन डिजीज़ से प्रिवेंट करते हैं। First of all the major important thing is that कि न्यूट्रिशन और जो ब्रेन हेल्थ है इनका आपस में बहुत ही गहरा रिलेशन है, क्योंकि जो ब्रेन हेल्थ है उसके अंदर जो बनते हैं न्यूरॉन्स, हमारे ब्रेन के अंदर जो सेरिब्रम होता है, ये सब जो होते हैं और जो हेल्दी हार्मोन्स होते हैं, ये सब फैट्स, इनकी कॉम्पोजिशन फैट्स प्रोटीन से बनती है। अब हम और मेजर सोर्स ऑफ हमारा जो ब्रेन एनर्जी है वो है ग्लूकोज। इसके साथ साथ जब हमारी गट हेल्थ अपसेट होती है तो गट हेल्थ के अंदर भी हमें पता है कि गट ब्रेन, दूसरा जो आ, हमारा ब्रेन होता है वो हमारी गट हेल्थ के साथ जो है वो रिलेटेड होता है। तो जैसे ही हमारा गट हेल्थ डिस्टर्ब होता है हमारी ब्रेन हेल्थ भी अपसेट होती है, हम लोग स्ट्रेस में हों, हम ज़्यादा खाते हैं, डिप्रेशन में हों, भूख नहीं लगती है, तो इस तरह के कॉन्सिक्वेंसेस आ रहे होते हैं। So it is very important कि हम वो चीज़ों का, वो वाले फूड्स का इस्तेमाल करें जो हमारी ब्रेन हेल्थ को प्रमोट करें और हमारी जो ब्रेन हेल्थ है उसको डैमेज होने से बचाएं। तो सबसे पहले आपको मैं कुछ फूड्स बताती हूँ जो कि मिरेकल रिज़ल्ट होता है, जो कि हमारी ब्रेन हेल्थ में बहुत ही हेल्प करते हैं बूस्ट करने में। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास आ जाता है कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स जैसा कि आप जानते हैं बेसिक सोर्स ऑफ एनर्जी है, हमारे ब्रेन को ग्लूकोज प्रोवाइड करती है। तो हमें चाहिए हम लोग जो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स हैं जिसमें जौ, रोटी, चावल, इनको अपनी ज़िंदगी में ज़रूर कंट्रीब्यूट करें। On the other hand we have refined carbohydrates जो कि वाइट फ्लोर्स गुड होते हैं और वही हमारे ब्रेन में एंजाइटी, डिप्रेशन का बायस बनते हैं। तो कॉम्प्लेक्स कार्ब्स में हमने कोशिश करनी है हम लोग कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स लें। उसके बाद सेकेंडली हमारे पास आ जाता है फैट्स, जिसका एक मिथ बना हुआ है say no to fats, fats use नहीं करने, fats are not good for our health. मगर हमारे ब्रेन के अंदर जो हार्मोन्स हैं और हमारे ब्रेन की जो मेजर पार्ट ऑफ कॉम्पोजिशन है वो फैट से बनी हुई है। तो इसलिए वेरी इंपॉर्टेंट कि हम लोग हेल्दी फैट्स जो है उनको अपनी रूटीन में कंट्रीब्यूट करें। तो सबसे पहले हमारे पास हेल्दी फैट्स की ऑप्शन देखी जाए तो हमारे पास एग आ जाता है। एग के अंदर मौजूद बी सिक्स और बी नाइन हमारी उसके साथ साथ फोलेट, ये हमारी जो ब्रेन हेल्थ है उसको बूस्ट करने में हेल्प करता है। उसके साथ साथ इसके अंदर हेल्दी फैट्स जो हैं वो मौजूद होते हैं। Then we have fatty fish, जिसमें टोफू सेलमन प्रेफरेबली आती है क्योंकि उनके अंदर ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स का बेहतरीन कंटेंट मौजूद होता है। तो हमें चाहिए कि हम जो फ़िश है उसको अपनी रूटीन में ज़रूर ऐड ऑन करें। मगर चूँकि फ़िश के अंदर सोडियम भी बहुत ज़्यादा होता है तो जो लोग ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं उन्हें चाहिए they take fish with the concern of nutritionist जो है उससे पूछ के, और आप अगर कोई ऐसी मेडिसिन ले रहे हैं जो साथ इंटरेक्ट कर दे तो वो मसला कर सकती है। उसके बाद अगर बात की जाए सीड्स जो हैं वो बड़ी बेहतरीन चीज़ है। Seeds are enriched in micronutrients, उनके अंदर मैग्नीशियम है, जिंक है, उसके साथ साथ बी कॉम्प्लेक्सेस हैं जो कि हमारी कॉग्निशन एबिलिटीज़ को इम्प्रूव करने में हेल्प करती है, हमारे मसल्स जो हैं उनको रिपेयर करने में हेल्प करती है। तो हमें चाहिए कि pumpkin seeds, sesame seeds, kalonji seeds, ये वाले जो सीड्स हैं हम लोग ओट मील के अंदर डाल के ले सकते हैं। उसके अलावा वैसे आप ग्राइंडेड फॉर्म में नट्स का एक पाउडर जो है वो बना के ले सकते हैं आप, जब आपको हल्की फुल्की स्नैकिंग फील हो। और सबसे ज़बरदस्त बात यह है कि जो लोग वर्क प्लेस पे काम करते हैं उनके लिए ये बड़ा ज़बरदस्त सा स्नैक है, तो वो इसको एज अ स्नैक भी ले सकते हैं। इससे जो आपको लिथार्जनेस और डिजीनेस हो रही होती है उससे भी ये हेल्प करता है। Then we have green leafy vegetables. Green leafy vegetables जो होती हैं उनके अंदर आयरन और बी कॉम्प्लेक्सेस का बड़ा ज़बरदस्त कंटेंट मौजूद होता है। अब हमारे ब्रेन को we know that कि ऑक्सीजन भी चाहिए, एक, एक ऑक्सीजन की भी सप्लाई चाहिए, और जो हमारे आर बी सीज़ हैं उन वो बनते हैं आयरन और बी कॉम्प्लेक्सेस से। तो अगर हम चाहते हैं कि हमारा मीन कॉर्पुलर वॉल्यूम जो होता है आर बी सीज़ का वो नॉर्मल रहे ताकि हमें एक प्रॉपर ऑक्सीजन की सप्लाई मिले, हम एनीमिक ना हो, तो it is very important कि हम लोग जो है ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स और ऑर्गन मीट को भी अपनी रूटीन में शामिल करें। उसके साथ साथ जो हमारे पास ब्लूबेरीज़ होते हैं, बेरीज़ की जितनी फैमिली है इसके अंदर कुछ ऐसे फाइटोकेमिकल्स प्रेजेंट होते हैं जो आपको ब्रेन को फोकस्ड रहने में हेल्प करते हैं, एक्टिव रहने में हेल्प करते हैं और हमारे ब्रेन को रिटार्डेड होने से बचाते हैं। तो हमें चाहिए कि हम लोग ये वाली जो बेरीज़ हैं जिसमें रेजन्स आ जाती हैं, ब्लूबेरीज़ आ जाती हैं, इन सबको अपनी रूटीन में शामिल करें। Hydration plays a very important role in our brain boost.
We feel that कि जब हम बहुत ज़्यादा टायर्ड होते हैं, एक गिलास पानी पीते हैं तो फ़ौरन एनर्जेटिक हो जाते हैं। तो इट इट रियलाइज दैट कि पानी कितना ज़्यादा ज़रूरी है और अगर हम फास्टिंग में हो तो हमारी एनर्जी लेवल्स बहुत ज़्यादा, हमारी बॉडी जो है वो सेवेंटी परसेंट जो है वो उसकी कॉम्पोजिशन जो है वो पानी से हुई हुई है और ब्रेन जो है वो किंग ऑफ बॉडी है। तो इसलिए हमें चाहिए कि हाइड्रेशन जो है उसको ख़ास तौर पे एक इंपॉर्टेंट पार्ट बनाएं और दिन में आठ से ग्यारह ग्लास जो है वो पानी के ज़रूर अपने डे में कंट्रीब्यूट करें। उसके साथ साथ प्रोटीन्स जो हैं वो भी बहुत ज़रूरी हैं। प्रोटीन में हमें plant based protein, animal based protein को अपनी रूटीन का हिस्सा बनाना चाहिए, लेकिन एनिमल जो बेस्ड प्रोटीन होती हैं उनको बहुत ज़्यादा नहीं इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि उनके अंदर अनहेल्दी फैट्स भी होते हैं जो आपके ब्रेन हेल्थ को अफेक्ट कर सकते हैं। उसके साथ ये तो बात होगी जो कि हमने फूड्स अपने रूटीन में शामिल करने हैं। अब हम वो फूड्स देखेंगे कि जो हमारी ब्रेन हेल्थ को कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। सबसे पहले वो फूड्स जिनके अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स मौजूद नहीं होते, जैसे कि हमारे पास डीप फ्राइड गुड्स आ जाती हैं, उसके वाइट फ्लोर गुड्स आ जाते हैं। ये हमारे ब्रेन में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को ज़्यादा बढ़ाती हैं, जिसकी वजह से ओवरऑल हमारी हेल्थ कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है। Coffee and tea are good for our health, but उसकी एक प्रॉपर जो है वो वैल्यू है। जैसे दिन में आप दो बार जो है वो सिर्फ कॉफ़ी या चाय का, उससे ज़्यादा हम इस्तेमाल करेंगे तो वो टॉक्सिसिटी कर सकती है, जिसकी वजह से वही कॉफ़ी या चाय आपके अंदर एनजाइटी और डिफरेंट हेल्थ इश्यूज़ कॉज कर सकती है। उसके अलावा जो है वो जो हमारे पास डार्क चॉकलेट्स होती हैं, दे आर गुड, वो हमारे अंदर as a anti depressant, anxiety release करने में हेल्प करती हैं। लेकिन जो हमारे पास आर्टिफिशियल शुगर्स से बनी चॉकलेट्स होती हैं वो हमारी ब्रेन हेल्थ को कॉम्प्रोमाइज़ करती हैं। उसके अलावा जितना भी प्रोसेस्ड फूड होता है ये हमारी ब्रेन हेल्थ को अफेक्ट करता है। तो हमें चाहिए हम जो चीज़ें हमारी ब्रेन हेल्थ के लिए अच्छी हैं उनको अपनी रूटीन में शामिल करें and those goods which are not good for our brain उनको अपनी रूटीन से एलिमिनेट करें, क्योंकि हमारा ब्रेन जो है वो किंग ऑफ आवर बॉडी है। जितनी अच्छी हमारी ब्रेन की हेल्थ होगी उतनी हमारी ओवरऑल बॉडी के प्रोसेसेस जो हैं वो बेहतर होंगे। सो, अगर आप भी किसी किस्म का मसला फेस करें, आपको कोई अल्जाइमर डिजीज़ है, पार्किंसन डिजीज़ है, एंजाइटी है, डिप्रेशन है और आपको नहीं पता कि जो है वो हम मैंने इसमें क्या खाना है और कौन से ऐसे फूड्स हैं जो मुझे इस प्रॉब्लम से निकालने में हेल्प कर सकते हैं, तो आपको चाहिए अपने करीबी न्यूट्रिशनिस्ट को कंसल्ट करें, एक प्रॉपर डाइट प्लान लें। कमेंट सेक्शन में अगर आपका किसी किस्म का सवाल है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। तब तक अपनी होस्ट डॉक्टर Warda Sikandar को दें इजाज़त। मिलते हैं एक नए एपिसोड के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।